नमस्कार, ABNN news में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ सुरेश झा। 26 जनवरी का दिन, गणतंत्र दिवस का दिन, किसानों ने दिल्ली में जमकर उत्पात मचाया। हमारे देश के लाल किला यानी प्राचीर वहाँ पर घुस आए और वहाँ पर अपना झंडा लगा दिया। गृह मंत्रालय ने सख्ती दिखाई, दिल्ली पुलिस को आदेश दिया कि आप तुरंत कड़ी से कड़ी कार्रवाई करें और दिल्ली पुलिस ने भी देरी नहीं लगाई, दिल्ली पुलिस ने तुरंत एफआईआर दर्ज कर ली। इन नेताओं के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज हुई उसमें क्या आगे कार्रवाई हो सकती है, इन तमाम विषयों पर हमारे साथ आज बातचीत करने के लिए मौजूद हैं कानून के अच्छे जानकार हैं देवेश त्रिपाठी। आइए इनसे बातचीत करते हैं। सर, क्या कहेंगे, एफआईआर दर्ज हुई किसान नेताओं के खिलाफ और सबसे बड़ी बात है कि इनके खिलाफ जो एफआईआर दर्ज हुई है, एलओसी यानी लुकआउट नोटिस इनके खिलाफ जारी कर दिया गया, तो कैसे कार्रवाई करेगी सरकार, क्या बहुत सख्ती से निपटेगी इनके साथ?
आपने अपने कार्यक्रम की शुरुआत ही की कि शर्मसार करने वाला दिन है। किसान हमारे देश का अन्नदाता है और किसानों की एक बहुत बड़ी संख्या है और अर्थव्यवस्था में भी उनका एक बहुत बड़ा हिस्सा है। आज किसान के नाम पर जो विपक्ष ओछी राजनीति कर रहा है और जो किसानों के भावनाओं को और किसानों के समुदाय को नियंत्रित करने की चाल चली जा रही है, और उसमें हद तो ये हो गई कि जब हमारे लाल किला, लाल किला मतलब 15 अगस्त को हमारा कार्यक्रम ही स्वतंत्रता दिवस का वहाँ से होता है, आप उसको अगर धूमिल करेंगे और वहाँ आप खालिस्तानी झंडा लगा देंगे, या आप ये कहेंगे कि हमारी जो लोकतांत्रिक संस्थाएँ हैं जिसमें सर्वोच्च है पार्लियामेंट, संसद और सुप्रीम कोर्ट, आप दोनों जगह से कंसल्टेशन कर रहे हैं। दोनों जगह से कैसे कर रहे हैं? क्योंकि केंद्रीय मंत्रिमंडल के कृषि मंत्री के साथ आपका ऑलरेडी एक जो है परामर्श चल रहा है और मीटिंग और कई डेट्स आपको दी जा रही हैं। मतलब कोई ये नहीं कह सकता आज तकनीकी रूप से कि सरकार किसानों से वार्ता नहीं कर रही है। इसके बाद भी आप दो महीने नहीं रह सकते थे कि चलो ठीक है, दो महीने के लिए हम आंदोलन स्थगित करते हैं, यदि हमें कुछ नहीं मिलेगा तो हम करते हैं। आप ये दिखाना चाहते हैं कि बनाना रिपब्लिक का जो उदाहरण दिया जाता है कि हम एनार्की फैला देंगे, मतलब हम लाल किले पर खालिस्तानी झंडा फहराएँगे, हम 26 जनवरी के जो गणतंत्र दिवस है हमारा उस दिन हम डिस्टर्ब करेंगे दिल्ली में आके। तीसरा, हम कोई भी जो हमारा पुलिस है, प्रशासन है, उन लोगों से हम तलवार, लाठी, डंडे से हम उनसे लड़ेंगे। तो ये आप बता दीजिए कि ये जनतांत्रिक व्यवस्था में कहाँ तक उचित है? और यदि आप किसान नहीं कुछ भी हैं तो एक देश के सामान्य नागरिक के लिए मूलाधिकार भी है संविधान में और मूल कर्तव्य भी हैं। तो आपसे मैं कैसे मूल कर्तव्य भूलने की अपेक्षा कर सकता हूं जो अन्नदाता है? और तीसरा, उस अन्नदाता को आगे करके, उस किसान के समुदाय को आगे करके जो विपक्ष ओछी राजनीति कर रहा है और जो कुछ लोग ऐसे हैं जो एंटी नेशनल हैं, जिनको इतने करोड़ों अरबों रुपए विदेशों से चंदे के रूप में मिल रहे हैं, आज इसकी भी जांच होनी चाहिए। और आज एक बहुत सुखद न्यूज मैं आपको बताना चाहूँगा कि सीबीआई ने कई स्थानों पर छापे मारे हैं हरियाणा और पंजाब में, जो ट्रैक्टर ट्राली और इस ढंग के सिंडिकेट करके सरकार के विरुद्ध एंटी नेशनल एक्टिविटी करके और लोगों की भावनाओं को भड़का के राष्ट्रद्रोह जैसे कार्य को रचने में मदद कर रहे हैं। कोई भी आदमी कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता है। एक जनतांत्रिक व्यवस्था में आप एक तरफ बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं, एक तरफ आप संविधान की बात करते हैं, एक तरफ आप बनाना रिपब्लिक वाली स्टाइल में आ जाते हैं और कहते हैं कि नहीं हम तो किसी को नहीं मानते हैं। तो आप किसी को माने या ना माने, इस देश का जिम्मेदार नागरिक और हर जिम्मेदार नागरिक, उसकी आस्था, उसकी भावना, उसका विश्वास हमारे सभी जनतांत्रिक संस्थाओं, केंद्रीय सरकार, संविधान, पार्लियामेंट, उच्चतम न्यायालय, वो सभी में आस्था रखता है। और यदि इस ढंग की किसी चीज़ के नाते आज हम अपने कानून को बदल लें या आपके इस ढंग के किसी भी चढ़ाई बोलने के नाते कर लें, तो ये एक नई धारा को जन्म देने जैसा होगा कि कल को जिसके खिलाफ कुछ होगा वो ट्रैक्टर, ट्राली या तलवार या कुछ झंडा लेके वो आ जाएगा। और ये केंद्रीय सरकार जिसमें संप्रभुता, किसी भी देश के लिए सोवरेंटी, संप्रभुता से बड़ा कुछ नहीं है। और संप्रभुता की परिभाषा ये किसान आंदोलन के लोग पढ़ लें कि संप्रभु कौन होता है। संप्रभु है हमारे देश की जो जनता है, संविधान है, जनतंत्र है, हमारा भारत गणराज्य है, इसके सामने कोई अन्य व्यक्ति संप्रभु नहीं है रिपब्लिक ऑफ इंडिया के खिलाफ। उसके खिलाफ अगर आप आएंगे तो कानून अपना काम करेगा। विभिन्न लोगों के खिलाफ एफआईआर कराई गई है, विभिन्न लोगों के खिलाफ पुलिस और तमाम एजेंसीज ने एलओसी, लुकआउट नोटिस वगैरह जारी की है और ये काम होना चाहिए।
अच्छा सर, ये बताइए कि इसमें जो तमाम जो किसान नेता हैं जिनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? क्या उनको जेल जाना ही पड़ेगा?
जब तक एफआईआर नहीं दर्ज होती है तब तक आप डेलीगेशन का नाम दे दीजिए, कंसल्टेशन का नाम दे दीजिए, किसी भी ढंग का इनफॉर्मल कुछ भी दे दीजिए, लेकिन एक बार एफआईआर दर्ज होने के बाद जो सीआरपीसी है और आईपीसी, उसके अनुसार कार्य होगा। उसमें अगर कोई ये कह दे कि ये बीजेपी कर रही है, ये कांग्रेस कर रही है,
अच्छा, इनमें क्या इनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित होगी?
निश्चित रूप से गिरफ्तारी होगी। आप इन्वेस्टिगेशन को कोऑपरेट करिए, इन्वेस्टिगेशन को कोऑपरेट नहीं करेंगे तो आपको अरेस्ट करने का राइट है पुलिस के पास या विभिन्न एजेंसीज के पास। अगर आप नहीं कानून व्यवस्था बनाए रखने में मदद कर रहे हैं तो आपके खिलाफ इन सब मामलों में जिस ढंग से खालिस्तानी प्रोपागंडा वगैरह आया, उस हिसाब से राष्ट्रद्रोह की भी बात आएगी, सेडिशन की भी बात आएगी।
चलिए सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
26 जनवरी के हादसे के बाद से सरकार की सख्ती के बाद किसानों ने खुद ब खुद अब ये तय कर लिया था कि वो अब अपने आंदोलन को खत्म कर देंगे। और अगर हम बात करें गाजीपुर बॉर्डर से तो वहां से किसानों ने जाना शुरू भी कर दिया था, लेकिन जिस तरीके से राकेश टिकैत ने का रोना और उसके बाद किसानों को उबरना कहीं ना कहीं दर्शाता है कि किसान अभी भी मानने के मूड में नहीं है। लेकिन हम आपको बता दें कि तमाम जो जनता है, जो सिंघु बॉर्डर पर जनता है, वो खुद अब किसानों के खिलाफ खड़ी हो चुकी है। लेकिन ये भी पता चल रहा है कि अब दिल्ली पुलिस उन तमाम किसान नेताओं को एक एक करके बुला रही है और शायद हो सकता है कि आने वाले दिनों में उनकी गिरफ्तारी भी की जा सके। कैमरा पर्सन राहुल के साथ सुरेश झा, ABNN news, दिल्ली।